Hello friends, welcome to examination 27। RRB NTPC के exam लगातार चल रहे हैं। आज 9 फरवरी को फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो चुका है, इसी का एनालिसिस करेंगे शत प्रतिशत सटीक जवाब के साथ। जीके, मैथ्स और रीजनिंग के जितने भी क्वेश्चन मैं कलेक्ट कर पाया हूँ उन्हें ही हल करेंगे। दोस्तों, आपने अगर एग्ज़ाम दे दिया या देने वाले हैं तो वीडियो में शुरू से लेके एंड तक बने रहे, क्योंकि इसी तरह के क्वेश्चंस डेली आ रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश इसके अतिरिक्त कौन से देश सार्क के सदस्य हैं? देखिए ये क्वेश्चन दो से तीन बार रिपीट हो चुका है। भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश के अतिरिक्त कौन से देश सार्क के सदस्य हैं? तो देखिए लगातार इसी क्वेश्चन को बार बार रिपीट कर रहा है। तो इसका आंसर है दोस्तों option number A, option number A Nepal, Maldives, Afghanistan और भूटान। नेपाल, मालदीव, अफगानिस्तान और भूटान सार्क के सदस्य हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ऑपरेशन ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड देखिए दोस्तों, यह है दुग्ध उत्पादन में वृद्धि से संबंधित। दुग्ध उत्पादन में वृद्धि हेतु ऑपरेशन फ्लड संबंधित है। तो देखिए दोस्तों, ये बहुत ही टॉप ट्रेंडिंग क्वेश्चन है, हर दिन रिपीट हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, the God of small things निम्नलिखित में से किसने लिखा? विक्रम सेठ, अरुंधति राय, आर के नारायण, अनीता देसाई। तो इसका आंसर है देखिए अरुंधति राय। अरुंधति राय ने the gods of small things लिखा था। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उन्नीस सौ चौंसठ में डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ पर बनाया गया था? उन्नीस सौ चौंसठ में डीजल लोकोमोटिव कारखाना कहाँ बनाया गया था? ये बनाया गया था दोस्तों वाराणसी में। वाराणसी में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही आईएमपी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए मैथ्स पे आ गए हम, मैथ्स के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो मैथ्स में पूछा गया था, एक रेलगाड़ी आधी दूरी को 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से और आधी दूरी को 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है तो उसकी औसत चाल क्या होगी? तो देखिए एक क्वेश्चन को समझिए, एक रेलगाड़ी जो है ये टोटल दूरी में से आधी दूरी को 40 किलोमीटर की स्पीड से चलती है और आधी दूरी को 60 किलोमीटर की स्पीड से चलती है, तो उसकी औसत चाल क्या होगी ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं। देखिए औसत चाल का फार्मूला होता है, देखिए दोस्तों टू एक्स वाई बटे एक्स धन वाई। तो देखिए दो, पहले स्पीड कितनी है उसकी 40 किलोमीटर आधी दूरी को तय करता है, फिर आधी दूरी को कितनी स्पीड से तय करता है 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से। तो एक्स धन वाई 40 धन 60 कर देंगे। तो देखिए दो गुड़ी चालीस साठ बटे चालीस और साठ कितने हो गए दोस्तों, सौ हो गए। दो जीरो से दो जीरो कट गए, छः चौके चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, इसका क्या आंसर होगा, अड़तालीस, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा, अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा इसकी औसत चाल होगी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया है। कोई वस्तु जब कोई वस्तु जब बत्तीस रुपये में बेची जाती है तो विक्रय मूल्य को विक्रेता को अट्ठाईस प्रतिशत लाभ प्राप्त होता है। उस वस्तु को पैंतीस रुपये में बेचने पर कितने प्रतिशत लाभ होगा? जब वह बत्तीस रुपये में बेचता है तो विक्रेता को अट्ठाईस प्रतिशत का लाभ होता है। अगर वो पैंतीस रुपये में बेचेगा तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा, ये ज्ञात करना है हमें। तो हल करते हैं। देखिए तो देखिए दोस्तों, पहले वो बत्तीस रुपये में वस्तु बेच रहा है तो अट्ठाईस प्रतिशत लाभ कमा रहा है, यानी कि सौ पे कितने का लाभ कमा रहा है, अट्ठाईस का, तो कितने हो गए, एक सौ अट्ठाईस। तो देखिए एक सौ अट्ठाईस सौ पे कितने का लाभ कमा रहा है, एक सौ अट्ठाईस का, कितने में बेचकर, विक्रय मूल्य बत्तीस, तो दो से काट देते हैं, दो एकम दो, दो छिंग बारह, दो छिंग बारह, दो चौके आठ, सोलह चौके चौंसठ, और ये चार से चार दूनी आठ और चार पंचे बीस। तो क्रय मूल्य कितना निकल गया, वस्तु का क्रय मूल्य निकल गया पच्चीस, पच्चीस रुपये क्रय मूल्य निकल गया। अब देखिए फिर वो बोल रहा है क्वेश्चन में आगे कि उसे पैंतीस रुपये में बेचने पर कितने प्रतिशत लाभ होगा। अगर वो वस्तु को पैंतीस रुपये में बेचता तो कितने रुपए का लाभ होता। तो देखिए क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य है पच्चीस और वो बोल रहा है पैंतीस रुपये में बेचता है तो विक्रय मूल्य क्या आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा। पच्चीस की वस्तु पैंतीस में बेच रहा है, कितने का डिस्टेंस है दोनों के बीच में, दस का, यानी कि दस का लाभ कमा रहा है वो। तो देखिए दस का लाभ कमा रहा है कितने पे, पच्चीस पे, क्योंकि हमेशा लाभ किस पे कमाया जाता है, क्रय मूल्य पे कमाया जाता है, इसलिए और परसेंटेज के लिए गुणा करेंगे सौ से, पच्चीस चौके सौ और दस चौके चालीस, तो चालीस प्रतिशत का उसे क्या होगा, लाभ होगा। अगर वो पैंतीस रुपये में वस्तु को बेचेगा तो चालीस प्रतिशत का लाभ होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन, एक पानी की टंकी में दो नल लगे हैं, एक नल से पूरी टंकी दस मिनट में और दूसरे नल से टंकी बीस मिनट में भर जाती है। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो पूरी टंकी भरने में कितना समय लगेगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन, दो से तीन बार रिपीट हो गया है। हल करते हैं। देखिए एक टंकी को दो नल, तो पहला नल जो है दस मिनट में भर रहा है टंकी को, दूसरा नल बीस मिनट में भर रहा है। अगर दोनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय भरेगी ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं। देखिए तो देखिए दोस्तों, पहला नल जो है टंकी को दस मिनट में भर रहा है, दूसरा नल जो है टंकी को बीस मिनट में भर रहा है। तो दोनों मिलकर टंकी की कैपेसिटी कितना है, एलसीएम ले लेंगे तो इसका एलसीएम आ जाता है बीस, यानी कि टंकी बीस लीटर की है। तो देखिए एक मिनट में एक मिनट में कितना भरेंगे तो दस को बीस बीस को दस से डिवाइड कर दीजिए तो दो बार जाएगा। और उसी प्रकार बीस को बीस से डिवाइड करें तो एक बार जाएगा। तो एक मिनट में जो है पहला नल दो लीटर पानी भरता है और दूसरा नल एक लीटर पानी भरता है। तो टोटल कितना भर रहे हैं एक मिनट में, दो और एक जोड़ देंगे तो तीन हो जाता है, तीन लीटर पानी भर रहे हैं। और भरना कितना है, बीस लीटर पानी भरना है। तो देखिए दोस्तों एक मिनट में एक मिनट में वो एक मिनट में तीन लीटर पानी भर रहे हैं तो टोटल बीस लीटर पानी भरना। बीस लीटर पानी कितने मिनट में भरेंगे, बीस बटे तीन, तीन छिंग अठारह दशमलव फिर बच गया दो, लगभग सात बार। तो इसका ऑप्शन आ जाएगा छः दशमलव सात मिनट में भर लेंगे पूरी टंकी को। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए दोस्तों रीजनिंग के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं, बहुत ही शानदार क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन है, प्रश्न चिन्ह के बदले में कौन सा अंक लिखा लिख सकते हैं। प्रश्न चिन्ह के बदले में देखिए ये हमें इस तरह की आकृति दी हुई है, इसमें नंबर लिखे हुए हैं। देखिए हल करते हैं इसे। नौ धन चार धन दो कितने हो गए टोटल, ये हो जाते हैं पंद्रह। इसी प्रकार देखिए पाँच धन तीन धन सात ये भी हो जाते हैं पंद्रह, तो ये भी पंद्रह होना चाहिए। तो क्या जोड़ेंगे तो पंद्रह हो जाएगा, इसमें क्या जोड़ेंगे तो ये पंद्रह हो जाएगा, इसमें छः जोड़ेंगे तो ये पंद्रह हो जाएगा। देखिए आठ और एक नौ, नौ और छः पंद्रह हो जाता है। तो इसे इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए छः, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर छः आएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये क्वेश्चन दोस्तों हर बार बन के आ रहा है इस तरह का क्वेश्चन। अगर माइनस का मतलब प्लस और प्लस का मतलब गुणा या मल्टीप्लिकेशन है और भाग का मतलब ऋण और गुणा का मतलब भाग हो, तो देखिए कुछ हमें इक्वेशन दिए तो हमें क्या बोल रहा है, हमें दिया है चार दो तीन चार दो। हमें बोल रहा है कि हमें बोल रहा है कि माइनस का मतलब अगर प्लस हो तो माइनस कहाँ है, यहाँ पे देखिए दो के बाद यहाँ पे माइनस का मतलब प्लस हो जाएगा, ये देखिए माइनस की जगह प्लस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। और प्लस का मतलब गुणा, प्लस का मतलब गुणा, यानी कि ये गुणे में आ जाएगा। और भाग का मतलब ऋण, तो यहाँ ये माइनस हो जाएगा। और फिर बोल रहा है गुणा का मतलब भाग हो, गुणा का मतलब भाग हो, तो ये भाग में हो जाएगा।
तो देखिए दोस्तों, पहले गुणा कर लेंगे, गुणा होता है तो कहीं देखिए चार गुणी दो आठ हो जाएगा, ऋण तीन, और देखिए चार भाग भागी दो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो हो जाएगा, ऋण दो आ जाएगा। और आठ और तीन कितने हो जाते हैं, ग्यारह, ग्यारह में से दो घटा देंगे तो ये बच जाते हैं नौ, तो इसका आंसर होगा नौ, ऑप्शन नंबर बी। आगे क्वेश्चन है, देखिए निम्न श्रेणी में अगले दो पद ज्ञात कीजिए, निम्न श्रेणी में अगले दो पद के ज्ञात कीजिए। तो देखिए कैसे हल करेंगे। ए से सी कितने का गैप है, दो का, धन दो का गैप है। सी से एफ कितने का गैप बन रहा है, तीन का गैप बन रहा है, धन तीन का। एफ से जे कितने का गैप है, चार का गैप है, यानी कि एक एक बढ़ते जा रहा है। तो जे से पाँच नंबर पे क्या आ जाएगा, जे से पाँच नंबर पे ओ आ जाएगा, तो ओ आ जाएगा यहाँ से। ओ से फिर छः नंबर पे क्या आ जाएगा, ओ से छः नंबर पे यू आ जाएगा, ओ से छः नंबर पे यू आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन आंसर क्या होगा, ओ और यू, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर ओ और यू आएंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए बहुत ही शानदार क्वेश्चन, दिए गए चित्र के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ए और बी सभी तीनों आकृति में है, तो ए और बी, ए और बी देखिए ए और बी एक ही आकृति में नहीं है, ये गलत है, तीनों आकृति में नहीं है। ई ए बी और सी जो है, ई ए बी और सी एक ही आकृति, तीनों एक ही आकृति में है, नहीं है, नहीं है, तीनों आकृति में नहीं है, ये अलग अलग हैं सब जगह। अब अगला ऑप्शन है C, F C D B A, F C D B A, ये तीनों आकृति में है, नहीं है, एक भी नहीं है, केवल बी सभी तीनों आकृति में है। तो देखिए बी जो है इसमें भी है, इसमें भी है, त्रिभुज में भी है, वृत्त में भी है और चतुर्भुज में भी है, त्रिभुज में भी है, वृत्त में भी है और चतुर्भुज में भी बी है, तीनों आकृति में। इसका आंसर होगा बी, डी नंबर का आ जाएगा इसका आंसर। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नए हैं चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो कैसा लगा।